Hello friends, study with Krishna channel में एक बार आपका फिर स्वागत है। आप सोच रहे होंगे कि वीडियो के वॉलपेपर पे तो ट्रिक के माध्यम से लिखा हुआ था, लेकिन यहाँ तो पूरा छापा खाना अखबार छपा हुआ है। तो निश्चित तौर से हम एक ट्रिक की भी बात करेंगे इसको सरल करने के लिए। कांग्रेस की स्थापना हुई अठारह में और उसने भारत के राष्ट्रीय आंदोलन के लिए एक अखिल भारतीय मंच तैयार किया, लेकिन कांग्रेस की स्थापना से पहले भी क्षेत्रीय स्तर पर अनेक राष्ट्रीय स्तर पर तो नहीं, लेकिन क्षेत्रीय स्तर पर अनेक जो है राजनीतिक संस्थाओं का विकास हो चुका था। कुछ अपने क्षेत्र से निकलकर थोड़ा दूर तक भी काम कर रही थी, लेकिन ज़्यादातर ये संस्थाएँ अपने क्षेत्रों में ही काम कर रही थी। तो यहाँ से एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत सारे प्रश्न बनते हैं, जैसे कि इन संस्थाओं की स्थापना किसने की थी, या फिर इन संस्थाओं का कोई विशेष प्रयोजन था, उद्देश्य था, तो उस पर भी बात की जाती है। तो सबसे पहले हम इनको एक बार में स्टडी कर लेंगे, देख लेंगे कि इनके खास खास चीज़ें क्या हैं, फिर इसको एक ट्रिक के माध्यम से हम कंसाइज करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि यह बहुत कंफ्यूजिंग पार्ट है। सभी संस्थाओं के नाम ऐसे मिलते जुलते हैं, ऐसे बिल्कुल एक ही जैसे नाम हैं और एक ही जैसे संस्थापक हैं, तो अक्सर एग्जाम में कंफ्यूजन हो जाता है कि संस्था की स्थापना किसने की थी। तो यहाँ पर लगभग तेरह चौदह संस्थाओं के नाम हैं और इनको एक ट्रिक के माध्यम से याद करने के लिए मैंने स्वयं ही एक, एक कविता की रचना की है, एक पोएम जो 12 लाइन की कविता है, और उन 12 पंक्तियों में 12 पंक्तियां याद करना बहुत आसान होगा, क्योंकि यह कविता मैंने स्वयं बनाई है और इसके लिए लय भी तैयार किया है कि इसको किस प्रकार से आप याद कर सकेंगे। तो वो हम बात करेंगे। सबसे पहले इन पे हम बात करेंगे। देखिए, बंगाल के राजनीतिक संगठन की बात करेंगे, बंगाल, मद्रास और बंबई। तो बंगाल के जो राजनीतिक संगठन है वहां पर हम पहले दो संस्थाओं की बात कर लेंगे जो राजनीतिक तो नहीं थी, लेकिन क्वेश्चन बनता है। राजा राम मोहन राय ने 1828 में एक संस्था बनाई थी, विद्या चर्चा, और बाद में राजा राम मोहन राय के अनुयायियों के द्वारा उनकी मृत्यु के पश्चात 1836 में बंग भाषा प्रकाशक सभा संस्था बनाई गई थी। और आप कह सकते हैं कि संस्था रूप में ये जो है पहले की संस्थाएं हैं, लेकिन ये राजनीतिक नहीं थी, इनका उद्देश्य दूसरा था। जो राजनीतिक संगठनों की हम बात करते हैं उनमें लैंड होल्डर्स सोसाइटी जो है वो पहली राजनीतिक संस्था बनकर के सामने आती है 1838 में, और इसकी स्थापना जो है द्वारकानाथ टैगोर के द्वारा की गई थी। उस समय जमींदारों के हितों की रक्षा के लिए विशेष करके ये संस्था बनी थी, इसका नाम ही है लैंड होल्डर्स। जमींदारों के हितों की रक्षा के लिए इसकी स्थापना की गई थी और इसमें जो है प्रसन्न कुमार ठाकुर इसके भारतीय सचिव और अंग्रेज़ सचिव जो है विलियम काबरी थे। बस इतनी जानकारी आप याद रखेंगे। इसका उद्देश्य जो है जमींदारों के हितों की रक्षा करना था। 1838 में इसकी स्थापना की गई। इसके पाँच साल बाद 1843 में लोगों ने सोचा, कुछ लोगों ने कि जमींदारों के हितों के लिए संस्था है, किसानों के लिए कुछ नहीं है। तो किसानों के दशा को सुधार करने के लिए जॉर्ज थॉमसन, किसानों का हाथ थामा, थॉमसन और प्यारी चंद मित्र, इन्होंने जो है बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी की स्थापना की। तो ये दो संस्थाएँ चल रही थी, एक जो है जमींदारों के लिए, एक कृषकों के लिए। फिर जो है सोचा गया कि जमींदारों और कृषकों के लिए अलग अलग संस्थाएँ हैं, इनको एक में मर्ज कर दिया जाए। तो यह काम कोई राजा ही कर सकता था। तो राजा काली कृष्ण देव और राजा राधाकांत देव, संस्थापक अध्यक्ष हैं राजा राधाकांत देव। इन्होंने जो है अठारह सौ इक्यावन में ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन, यहाँ से बंगाल शब्द हटा दिया, क्योंकि इसको ये भारत अखिल भारतीय बनाना चाहते थे, तो बंगाल शब्द हटा के ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन इसका नाम रख दिया गया और इसके संस्थापक रहे राजा राधाकांत देव। इसको लैंड होल्डर्स एवं बंगाल ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन के सम्मिलित रूप के रूप में देखा जाता है, यानी मिला के बनाई गई थी। और इसको भारतवर्षी सभा भी कहा गया। इसको कहा जाता है भारतवर्षी सभा, क्योंकि इसकी शाखाएँ जो है वो बंगाल से बाहर भी खोली गई, तो ये भारतवर्षी सभा के नाम से भी जानी गई। इसके बाद जो है इंडियन लीग आया। लीग मतलब लीगल, आप याद रखने के लिए याद रख सकते हैं कि लीगल, तो यहाँ पर जो काम लीगल नहीं होता उसमें घूस चलती है। तो शिशिर कुमार घोष, शिशिर कुमार घोष ने 1875 में इंडियन लीग की स्थापना की और यह पहली संस्था थी जिसने राष्ट्रवाद पे काम किया। राष्ट्रवाद की भावना के विकास के लिए इस संस्था को इन्होंने आगे बढ़ाया। अब जमींदारों के लिए, किसानों के लिए काम हो रहा था, तो छात्रों की सुध लेने के लिए आए आनंद मोहन बोस। इन्होंने कहा कि हम छात्रों के बॉस हैं, मॉनिटर हैं। आनंद मोहन बोस, इन्होंने छात्रों के हितों के संरक्षण के लिए 1875 में ही एक कलकत्ता स्टूडेंट्स एसोसिएशन की स्थापना की। 1876 में जो है आनंद मोहन बोस जो है, जो छात्रों के लिए काम कर रहे थे, इनके साथ जो है सुरेंद्र नाथ बनर्जी भी आ जाते हैं। इसी में कलकत्ता स्टूडेंट्स एसोसिएशन में सुरेंद्र नाथ बनर्जी आ जाते हैं और सुरेंद्र नाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस मिल करके एक नई संस्था को स्थापित करते हैं, इंडियन नेशनल एसोसिएशन। और इसमें जो इधर शिशिर कुमार घोष की संस्था इंडियन लीग थी, इसको भी इसी में विलय कर लिया जाता है। यानी आप कह सकते हैं इंडियन लीग जो है इंडियन नेशनल एसोसिएशन में आ जाती है।
और यहाँ पर संस्थापक हैं आनंद मोहन बोस और सुरेंद्र नाथ बनर्जी। जनता को संगठित करना, राजनीतिक जागरूकता, राष्ट्रवाद को बढ़ाना इसका काम था और इसमें 1876 में ही इंडियन लीग का विलय हो गया और विलय के पश्चात आनंद मोहन बोस इसके जो है अध्यक्ष बने। आपने देखा था यहाँ पर इस समय जो है आर्म्स एक्ट लाया गया, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट लाया गया। इनका विरोध बखूबी इंडियन नेशनल एसोसिएशन के द्वारा किया गया और इसका ही परिणाम था कि लॉर्ड रिपन को जो है वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को बाद में हटाना पड़ा था और जो इल्बर्ट बिल लाया गया था रिपन के द्वारा, उस पर विवाद हुआ था। बिल अठारह में आया और उस पर विवाद हुआ। उस विवाद के समय भी जो है Indian National Association Anand Mohan Bose और सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने मिल करके इसको एक आंदोलन का रूप दिया और लोगों को जागरूक किया कि किस प्रकार से अंग्रेज जो है वो इस प्रकार से हमारे हित के लिए अगर कोई बिल लाया जाता है तो उसका विरोध संगठित तरीके से करते हैं। तो इंडियन नेशनल एसोसिएशन संस्था ने बहुत काम किए हैं। तो ये जो है छह संस्थाएँ मुख्य रूप से बंगाल की आपको याद रखनी है। बहुत कंफ्यूजन है कौन सी संस्था किसने स्थापित की, अभी हम इस पे एक बात करेंगे ट्रिक पे। मद्रास की राजनीतिक संस्थाएँ मद्रास में दो हैं। पहली है मद्रास नेटिव एसोसिएशन जो अठारह में बनाई गई, लेकिन यह बहुत लोकप्रिय नहीं हो पाई क्योंकि इसने जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की भर्सना की थी, तो इस वजह से ये लोकप्रिय तो नहीं हो पाई, लेकिन पूछी जाती है। गुजलू लक्ष्मी नरस चट्टी, गुजलू लक्ष्मी नरस चट्टी इसके संस्थापक थे। लेकिन दूसरी जो मद्रास महाजन सभा है ये फेमस हुई और एग्जाम के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है। मद्रास महाजन सभा अठारह सौ चौरासी में आई और इसके संस्थापक थे सुब्रमण्यम अय्यर। महाजनों, ये महाजनों के लिए सभा थी, महाजन सभा जैसा नाम से स्पष्ट है, तो महाजनों और किसानों के मध्य जो संघर्ष था उस पर कंट्रोल करने के लिए इस संस्था की स्थापना की गई थी। तो दो आप मद्रास में याद रखेंगे। तीन संस्थाएँ बंबई में हैं। बंबई में पहली संस्था अठारह सौ बावन में बनी। जब यहाँ पर आप देख रहे थे कि अठारह सौ इक्यावन में ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन, यहाँ पर जमींदारों और कृषकों की संस्थाओं को मिला के ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन बनाई गई, तो इसी से प्रेरित होकर के अठारह सौ बावन में बॉम्बे एसोसिएशन का गठन जो है दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था। ये ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन से प्रेरित थी और ये क्या करते थे, सरकार को समस्याओं के संदर्भ में ज्ञापन देते थे। ये बहुत सिस्टमेटिक तरीके से लड़ाई करने के लिए दादा भाई नौरोजी जाने जाते हैं। इनके विषय में हम काफी कुछ चर्चा कर भी चुके हैं। तो सरकार को ज्ञापन देना इस संस्था का प्रमुख कार्य था।
दादा भाई नौरोजी विदेशों में भी बहुत सक्रिय रहे हैं और हम देखेंगे दो संस्थाएँ विदेश में भी हैं, इनके द्वारा स्थापित की गई। अगली जो बंबई में बनी वो पूना में, पूना सार्वजनिक सभा 1870 में, और इसके संस्थापक जो है एमजी रनाडे, जीवी जोशी और भी कुछ अन्य लोग थे, खास करके एमजी रनाडे का नाम आप याद रखेंगे। जनता में सरकार की वास्तविकता को लाना, उसको प्रस्तुत करना इसका काम था कि सरकार क्या कर रही है, उसकी वास्तविकता क्या है, ये जनता में जागरूकता फैलाने का काम पूना सार्वजनिक सभा के द्वारा किया जाता था। अगली संस्था जो है वो बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, बदरुद्दीन तैयब और केटी तैलंग, फिरोज शाह मेहता आदि लोगों के द्वारा इसकी स्थापना की गई और ये राजनीतिक विचारधारा का प्रचार एवं प्रसार ये संस्था करती थी। तो ये लगभग जो है छह संस्थाएँ बंगाल की, दो मद्रास की, आठ हो गई, और तीन तीन संस्थाएँ बंबई की। ये ग्यारह संस्थाएँ आपने देखी, ग्यारह संस्थाएँ हैं और मेरी जो कविता है वो बारह लाइन की कविता होगी। बारह लाइन में सिर्फ बारह लाइन, बहुत छोटी छोटी लाइनें, सिर्फ बारह लाइन में इन ग्यारह संस्थाओं के नाम और इनके संस्थापकों के नाम आपको याद हो जाएँगे। और सभी ग्रुप वाइज, बंगाल के अलग, मद्रास के अलग और बंबई के अलग। तो ग्यारह लाइनों में, बारह लाइनों में ग्यारह संस्थाओं के नाम और ग्यारह संस्थापकों के नाम आ जाएँगे। यहाँ पे तीन स्थापित हैं संस्थाएँ विदेशों में, तो उनके नाम भी आपसे पूछे जाते हैं, संस्थापकों के नाम पूछे जाते हैं। ये सभी लंदन में हैं। London Indian committee Purushottam Mudaliar के द्वारा अठारह सौ बासठ, London India society Dada Bhai Naoroji अठारह सौ पैंसठ, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन दादा भाई नौरोजी अठारह सौ छाछठ। इसका आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको नोट कर लीजिएगा। और इसके बाद हम देखते हैं कि एक कविता जो मैंने स्वयं रचित की है और उसकी लय को भी मैंने ही बनाया है कि उसको आप किस प्रकार गाएँगे, और वो इतना आसान है, इतना इजी वे में है कि आप उसको अगर बारह लाइन की कविता याद करना कोई बहुत कठिन नहीं है। आप चार लाइन की कविता, आठ लाइन की कविता हाई स्कूल इंटर वगैरह में याद करते आए हैं, लिखते आए हैं, तो उसे याद करने के बाद में आप इसमें कंफ्यूजन जो है याद करने का वो दूर हो जाएगा। वैसे आप इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हमने इन ग्यारह सोसाइटीज़ की बात की, ग्यारह राजनीतिक संस्थाओं की बात की और उनके संस्थापकों की बात की। अब इनको एक ट्रिक के माध्यम से हम याद करने के लिए ये एक कविता है जो मेरे स्वयं के द्वारा रचना की गई है। ये कॉन्सेप्ट होता है कि जैसे कि हमेशा इसका इस्तेमाल करना आवश्यक नहीं है, लेकिन कभी-कभी फैक्ट की संख्या इतनी ज़्यादा हो जाती है, इतनी जटिलता हो जाती है कि वहाँ पर आपको कुछ काल्पनिक कॉन्सेप्ट बनाने की ज़रूरत पड़ती है। तो मैं भी बनाता हूँ अक्सर पर्वतों के नाम या कभी आ, कुछ जटिल चीज़ें हैं, बहुत सारे नाम हैं, जैसे भी कांग्रेस के अधिवेशन, गवर्नर्स, गवर्नर किस क्रम में आए और उनके क्या योगदान रहे हैं। इस तरह से जब बहुत सारा फैक्ट होता है लाइन बाय लाइन और उसमें बहुत जब कंफ्यूजन क्रिएट होने लगता है, तब कुछ ट्रिक्स की सहायता लेनी पड़ती है शुरुआत में, बाद में वो चीज़ें धीरे-धीरे अभ्यास में आ जाती हैं और आपको याद रहती हैं। तो यहाँ पर इन सभी के नाम और इनके संस्थापकों को 12 पंक्तियों में मैंने समेटा है और इसको आप देखें और इससे टैली कर लेंगे। जब इस पोएम को आप पढ़ेंगे तो इस पोएम में अभी मैं इसको बता दूंगा कैसे समझना है, और इस पोएम में जो है आपको संस्थापक और सोसाइटी का नाम जो है मिल जाएगा। हर एक लाइन में एक संस्थापक और एक सोसाइटी का नाम है और उसे आप लय के साथ अगर याद कर लेंगे तो याद हो जाएगा। इसके साथ आप टैली करते रहें, मैं इसे पढ़ता हूं। तो देखिए इसको किस लय में पढ़ेंगे, बहुत सिंपल सा ये है। देखिए मैं पढ़ता हूं और आप इसे यहां से टैली कर लीजिए कि कौन सी सोसाइटी की स्थापना किसने की थी। तो पहली पंक्ति पर चलते हैं। नाथ द्वारिका लैंड होल्डर जमींदार से यारी, Bang British India society George Thomson प्यारी। देखिए यहाँ पर कुछ नामों में आपको लगेगा कि ये गलत लिखा हुआ है, जैसे सोसटी, सोसाटी, तो सोसाइटी होता है, लेकिन एक पोएम की तरह याद करने के लिए कहीं-कहीं पर आप उस शब्द को पढ़ के समझ जाएंगे कि ये सोसाइटी के लिए ही यूज किया गया है। तो वो एक दो जगह पर, सब कहीं नहीं, लेकिन एक दो जगह पर आपको ये इस तरह से मिलेगा। तो वो आप आसानी से अगर पूरा सोसाइटी पढ़ने की कोशिश करेंगे तो फिर याद नहीं होगी पोएम, क्योंकि पोएम दिमाग में तभी याद होती है जब वो एक लय में होती है, एक सुर में होती है, तभी आप उसे, तब वो दिमाग एक्टिव हो जाता है। उस शब्द के बाद ऑटोमेटिक अगला शब्द आ जाता है। जैसे कि आप बचपन में अगर आपने पहाड़ा टेबल्स याद किए होंगे तो उन टेबल को याद करने की एक धुन, एक लय होती है, और उस लय की वजह से जैसे ही शब्द बोला जाता है तो उसका परिणाम ऑटोमेटिक दिमाग में आ जाता है, आप उसे याद कर लेते हैं। तो ये एक पोएम है, मैं इसे फिर से पढ़ता हूँ, इसी लय में आप इसे याद करेंगे। इसमें 12 पंक्तियां हैं, 11 संस्थान और 11 उनके संस्थापक हैं। नाथ द्वारिका लैंड होल्डर जमींदार से यारी, Bang British India society George Thomson प्यारी, ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी थी दोनों का गठजोड़, राजा राधा राजा काली नहीं है इनका तोड़, लीग इंडिया शिशिर घोष का बढ़ता जाता जोश, कलकत्ता छात्रों की सभा के आनंद मोहन बोस, बानर्जी और बोस ने मिलकर बना दिया एक काम, इंडियन नेशनल एसोसिएशन मेहनत का परिणाम, मद्रा नेटिव एसोसिएशन गुजलू लक्ष्मी आगे, और महाजन सभा बनाकर सुब्रा अय्यर जागे, बम्बे एसोसिए के दादा पूना के रानाडे, बम्बे प्रेसी एसोसिएशन बदरू मेहता जागे। इस बारह लाइन को आप बड़ी आसानी से याद कर सकते हैं। जैसे आप कहीं कहीं पे ध्यान दें, Madras native association, Madras native association है, मद्रास से आप मद्रास समझेंगे। बम्बे बम्बे बॉम्बे लिखने के बजाय बम्बे लिखा गया है दोनों जगह, आप बॉम्बे इसको समझ जाएँगे। बम्बे एसोसिएशन पूरा लिखने के बजाय बम्बे एसोसिए, क्योंकि वो एक लय बनाने के लिए ऐसा लिखा गया है। जैसे बॉम्बे प्रेसिडेंसी है ना, तो बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन को बॉम्बे प्रेसी एसोसिएशन लिखा गया है। और दादा भाई नौरोजी, <clears throat> गोविंद महादेव गोविंद रानाडे, आप यहाँ से टैली कर लेंगे, आपको सब समझ में आ जाएगा। मैं आपको एक बार समझा भी देता हूँ। नाथ द्वारिका लैंड होल्डर, द्वारिका नाथ के द्वारा लैंड होल्डर सोसाइटी बनाई गई जो जमींदारों के लिए बनाई गई थी। Bengal British India society, Bang British India society, इसमें जॉर्ज थॉमसन और प्यारी प्यारी चंद्र मित्र। ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी थी दोनों का गठजोड़, ये दोनों जो संस्थाएँ थी उनको जोड़ करके जो है ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी बनाया गया था। और इसको जो है राजा राधा कांत देव और राजा काली कृष्ण देव यहाँ लिखा हुआ है, इन्होंने बनाया था जोड़ करके। लीग इंडिया, इंडियन लीग की बात की जा रही है। इंडियन लीग जो है शिशिर कुमार घोष, लीग इंडिया शिशिर घोष का बढ़ता जाता जोश, कलकत्ता छात्रों की सभा के आनंद मोहन बोस, आनंद मोहन बोस ने कलकत्ता के छात्रों की सभा बनाई थी जिसको कहा जाता है कलकत्ता स्टूडेंट्स एसोसिएशन, आनंद मोहन बोस। और बाद में इसे जो है सुरेंद्र नाथ बनर्जी वगैरह भी इसमें आकर के शामिल हो गए और फिर ये दोनों लोगों ने जो है इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना की थी। तो बनर्जी और बोस ने मिलकर बना दिया एक काम, इंडियन नेशनल एसोसिएशन मेहनत का परिणाम। यहाँ तक आप आ गए। फिर देखिए मद्रास और ये दोनों, मद्रा नेटिव एसोसिएशन गुजलू लक्ष्मी आगे, गुजलू लक्ष्मी नरस चट्टी और मद्रास महाजन सभा, और महाजन सभा बनाकर सुब्रा अय्यर जागे, सुब्रमण्यम अय्यर। बम्बे एसोसिए के दादा दादा भाई नौरोजी, बम्बे एसोसिए के दादा पूना के रानाडे, महादेव गोविंद रानाडे।
बम्बे प्रेसी एसोसिएशन, बदरू मेहता जागे, बदरुद्दीन तैयब और अशोक मेहता। तो ये सभी यहाँ लिखे भी हुए हैं और इनसे टैली करके आप ये पोएम याद कर लेंगे तो आपको ये चीज़ें याद। आप कभी कोई चीज़ बहुत जटिल लगा करें तो थोड़ा सा उसमें अगर आप काल्पनिक कॉन्सेप्ट, देखिए कुछ चीज़ें कॉन्सेप्ट बेस होती हैं लेकिन कुछ चीज़ों में कॉन्सेप्ट नहीं होता है, बहुत सारा फैक्ट होता है, तो फिर उस फैक्ट के आगे पीछे आपको नकली कॉन्सेप्ट बनाना होता है। कोई कहानी, कोई चुटकुला, कोई कविता, कोई रिदम बना करके आप उसे याद करते हैं। जैसे मुझे सेंट्रल एशिया के नाम अक्सर भूल जाया करते थे, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, कभी मैं सोचता था और कौन से उसमें है, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, सब एक जैसे नाम थे। तो एक ट्रिक मेरे आई माइंड में कि उसको मैंने बनाया, तो वो था। आप भी अगर आप कभी जैसे सेंट्रल एशिया के नाम आपको याद करने हैं, सेंट्रल एशिया, सेंट्रल एशिया के लिए मैंने एक ट्रिक सोची कि इस तरह से आप याद करें तो याद कर सकते हैं। सेंट्रल है काकी ताऊ तुर्क हैं, काकी ताऊ तुर्क हैं, काकी ताऊ तुर्क हैं, इतना आप एक सेंटेंस याद रखेंगे। और सेंट्रल एशिया के सभी देश इसमें हैं। का से कजाकिस्तान, की से किर्गिस्तान, काकी ता तजाकिस्तान, ऊ से उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, तुर्क से तो पूरा लिखा ही हुआ है तुर्कमेनिस्तान, तो काकी ताऊ तुर्क हैं, बस इतने ही देश सेंट्रल एशिया में हैं। तो इस तरह से आप सेंटेंस वगैरह कभी-कभी बना सकते हैं और ये लिखने के लिए नहीं होते हैं, ये सिर्फ अपने मन में रखने के लिए होते हैं ताकि आप मौके पे आप इनको इस्तेमाल कर सकें। तो मिलते हैं कंसेप्ट बेस्ड क्लास में नेक्स्ट में, जिसमें हम कांग्रेस की स्थापना और सेफ्टी वाल्व के सिद्धांत को समझेंगे और चर्चा करेंगे। तो कांग्रेस की स्थापना से पहले कुछ इन संस्थानों की, इन जो है सोसाइटीज़ की, इन राजनीतिक संस्थाओं की चर्चा करना जरूरी है। प्रश्न यहाँ से ऑब्जेक्टिव में आता है जरूर, कहीं ना कहीं कोई ना कोई संस्था आपसे पूछ ही दी जाती है, तो इसको आप जरूर याद रखेंगे। मिलते हैं एक और बेहतर क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।